श्री शिवाय नमस्तु भीयम हर हर महादेव। स्वागत है आपका हमारे चैनल Sanatan Dharm Ka Sansar पर। दोस्तों, हम सबको पता है कि आज है 16 फरवरी यानी कि गुप्त नवरात्रि की सप्तमी तिथि का बहुत ही प्यारा सा दिन। प्यारा ये इसलिए है क्योंकि आज है गुप्त नवरात्रि का shukrawar का दिन और ये वही दिन है जो आज शाम के टाइम पे हमें चौमुखी शुक्र दीपक चुपचाप अपने घर में लगाना है, अपने परिवार के लिए, अपनी फैमिली की अच्छी उन्नति, अच्छी तरक्की के लिए, जिससे उन्हें कभी भी पीछे मुड़ के देखने की जरूरत ना पड़े। बहुत ही स्पेशल, बहुत ही छोटा सा उपाय है जो कि आज हम सभी लोगों को जरूर करना है। ठीक है, कैसे करना है बताऊंगा पूरी बात, लेकिन सबसे पहले बता दूं वीडियो को पूरा देखिएगा, बीच में छोड़िएगा बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, चलो समझते हैं। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, लेना होगा इस तरीके से मिट्टी का दिया। क्या लोगे? मिट्टी का दिया लेंगे। इसमें दो ऑप्शन है, आप चाहे तो तेल का तेल डाल सकते हैं या फिर आप चाहे तो इसमें घी डाल सकते हैं। सरसों का तेल इसमें नहीं डालना है, बाकी तेल का तेल डालना है वो डाल दो, घी डालना है वो डाल दो। ठीक है, उसको डालने के बाद आपको क्या करना है, इस दीपक में लगाना होगा दो बत्ती, और दो बत्ती थोड़ी बड़ी बड़ी सी होनी चाहिए, जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ ना, इसी तरीके से बड़ी बड़ी बत्ती आपको होनी चाहिए, जिसके इस तरीके से चार के मुख निकल करके आ जाए और ये बन जाएगा आपका चौमुखी दीपक। बना लिया आपने इस दीपक को उठाना सब कुछ तैयार करके, और साथ ही साथ आपको लेना होगा दो चावल के दाने। कितने? दो चावल के दाने लेंगे और इसको लेंगे, और एक काम और करना होगा, वो लेना है आधा दूध लोगे और आधा पानी का लोटा। दूध होना चाहिए गौ माता का, कोई और दूध नहीं चलेगा, दूध होगा गौ माता का। आधा भर देना दूध और आधा लेना पानी, किसी भी पात्र में लेंगे और पहुंच जाएंगे कहाँ पे, आपके घर के आसपास जहाँ पे भी शमी का पेड़ हो, उस शमी पेड़ के नीचे। क्रम समझेंगे, तरीका समझेंगे, हमें पहले काम कौन सा करना है। सबसे पहले हम पहुंच करके जो मैंने आपको एक दीपक दिखाया था, उस दीपक की चारों को आपको जला देना होगा। किसी भी नाम से जला दो, किसके नाम से जलाओगे, महादेव का कोई सा भी नाम आपको याद हो, उस नाम से चार की चारों बत्तियों को जला देना। जलाने के बाद में आपको अपने पूरे परिवार का नाम और गोत्र बोल करके जो मैंने आपको दो चावल के दाने दिखाए हैं, उन दो चावल के दानों को इसी इसी दीपक के अंदर डाल देंगे। डाल दिया, दीपक को जला दिया। अब बात आती है जल चढ़ाने वाली। जो मैंने आपको एक दिखाया जिसमें आधा दूध और आधा पानी है, वो शमी पेड़ की जड़ में आओ धूतेश्वर महादेव, फिर से बोल रहा हूं, आओ धूतेश्वर महादेव के नाम से आज shukrawar के दिन गुप्त नवरात्रि की सप्तमी तिथि के दिन जो भी व्यक्ति कर लेगा उसको अपने फैमिली में परिवार को लेके कभी कोई चिंता नहीं रहेगी। खुद आओ धूतेश्वर महादेव उनके परिवार की रक्षा खुद करेंगे। तो आप सभी लोगों को इस उपाय को करना होगा जिससे आपकी फैमिली तो खुश रहे, साथ आप भी खुश रहे, और जब परिवार खुश रहेगा तो हम भी हमेशा खुश रहेंगे, कभी भी कोई तकलीफें हमारे जीवन में नहीं आएंगी। ठीक है, समझे? तो यहाँ पे हम लोगों ने पहले उपाय की बात की, आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, जो कि आपको करना होगा लौंग से है ना, ये किनके लिए है। देखो, हर परिवार में ना कई ऐसी चीजें देखी गई है कि लोग परेशान होते हैं, किसी के घर में नेगेटिव एनर्जी घुस गई है, नकारात्मक ऊर्जाएं बहुत ज्यादा आ गई है, परेशान है वो।
आदमी ठीक ही नहीं हो पा रहा है, आप करना होगा, लेना होगा पांच लौंग। क्या लोगे? पांच लौंग लेंगे। पांच लौंग को लेने के बाद में एक मिट्टी का दिया लेंगे इस तरीके से। बाकी आपको ना तेल लेना है ना बत्ती लेना है, कुछ ले लेना। जो मैंने आपको पांच लौंग दिखाए ना, उन पांच लौंग को इसी मिट्टी के दीपक में रखना और साथ ही साथ आप अपने घर से ले लेना दो कपूर के छोटे छोटे टुकड़े। इनको लेकर के पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। शाम के टाइम पे प्रदोष काल में पूरे परिवार का नाम और गोत्र बोल करके या फिर इंसान का नाम और गोत्र बोल के, जो इंसान आपके घर में बहुत दिनों से बहुत ज्यादा परेशान रहता है, डिप्रेशन में रहता है, सोचता बहुत जाता है, उसे सफलता नहीं मिलती है, उस इंसान का नाम और गोत्र बोल करके उस कपूर को जला देना, जिससे वो पांच लौंग के जो टुकड़े होंगे वो जल जाए। ठीक है, जब तक वो जल रहा है महादेव से विनती करना, प्रार्थना करना कि हमारा परिवार, हमारी फैमिली, हमारा कुटुंब हमेशा खुश रहे। इस तरीके से प्रार्थना करने के बाद में जब लौंग पूरा जाएगा ना तो उसकी राख बचेगी, बचेगी कि नहीं बचेगी, इस कटोरी को लेकर के या फिर इस दीपक को लेकर आप अपने घर जाना, संभाल करके इस रख को रख देना। अगले दिन जब शनिवार का दिन पड़ेगा तो इसे चुपचाप किसी पीपल पेड़ के नीचे जाकर के आपको उसकी राख को फेंक करके चले आना है। यकीन मानिए आपकी फैमिली में, परिवार में कितनी भी बड़ी समस्याएं होंगी, वो सारी की सारी समस्याएं धीरे धीरे करके खत्म जरूर होंगी। इससे प्यारा, इससे स्पेशल उपाय आपकी फैमिली खुश करने के लिए, आपके परिवार की तरक्की के लिए कोई नहीं हो सकता, तो आप सभी को जरूर करना है। ठीक है, समझे आप मेरी बात को। यहाँ पे हम लोगों ने चलो अब बात करते हैं इस वीडियो के अपने तीसरे उपाय की तरफ। लेकिन ये तीसरा उपाय मैं आपको तब बताऊंगा जब ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो को शेयर करेंगे। जितने भी भाई बहन मेरी इस आवाज को पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को सभी को लाइक कर। ठीक है, चलो समझते हैं। देखो ये तीसरा उपाय बहुत ही छोटा सा, बहुत ही आसान सा है और सबसे बात है कि इस उपाय को आप अपने घर पे भी कर सकते हो। किनके लिए होगा ये उपाय? देखो जब कभी भी आज के टाइम पे देखा गया है, किसी की वाइफ है, किसी के हस्बैंड है, किसी के बच्चे हैं, वो कभी भी किसी भी काम के लिए घर से बाहर जाते हैं ना, उनका काम नहीं होता, हमेशा उन्हें निराशा ही हाथ लगती है। तो इन सभी चीजों को दूर करने के लिए आपको इस उपाय को करना है। आपको क्या करना है? आपको लेना होगा दो काली मिर्च, इससे ज्यादा आपको लेने की जरूरत नहीं है। दो काली मिर्च लेना और जब भी आप कभी भी काम के लिए घर से बाहर जाओ, उस दो काली मिर्च से जो एक काली मिर्च होगी वो महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना। कुंदकेश्वर महादेव के नाम से। कौन से महादेव? कुंदकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करना। आप जिस काम के लिए जा रहे हो उस काम की सुवेक्षा बोलना कि हमारा ये काम महादेव पूरा करना। ठीक है, इस तरीके से प्रार्थना करेंगे। अब जो दूसरा काली मिर्च होगा ना, जो एक आपके घर का मेन गेट होता है, जिसको हम लोग लोहे वाला गेट बोलते, आप जब उस लोहे वाले गेट से बाहर निकले तो बाहर निकल करके आपको अपने वो जो एक काली मिर्च था उसको अपने लेफ्ट पैर यानी कि बायां पैर उल्टे पैर के नीचे दबा करके उसके बाद निकल जाना है।
काफी लोग कहते हैं क्या भैया जूता या फिर चप्पल सैंडल कुछ हमने पहन रखा है, उसे निकालना है, निकालना नहीं है। आपको उस एक काली मिर्च को अपने जूते के नीचे, चप्पल के नीचे, सैंडल के नीचे ऐसे ही दबा करके फोड़ करके अगर आप किसी भी काम के लिए चले जाते हैं, वो काम आपका सौ प्रतिशत हंड्रेड परसेंट आपको उसमें सफलता जरूर मिलती है। बहुत ही छोटा सा उपाय था जिससे आप सभी लोगों को अपने घर पे ही करना है, कहीं बाहर भी जाने की जरूरत आप लोगों में से किसी को कहीं पे भी नहीं है। करिएगा जरूर। यहाँ पे हम लोगों ने तीन उपाय की तो बात कर ली है। एक बहुत ही छोटे और बहुत ही ज्यादा आसान से उपाय की बात हम लोग करने जा रहे हैं, जो कि इस वीडियो का आखिरी उपाय। ये उपाय किनके लिए है? स्पेशली ये उपाय पितृदोष को दूर करने के लिए। ये पितृदोष शुक्रवार के दिन आप उपाय करोगे, लेकिन उपाय पूरा कब होगा शनिवार को समझेंगे। पूरे उपाय को देखो। पितृदोष अगर आपके घर में लगा होगा ना तो लक्षण समझ लो, घर में धन की कमी लगी रहेगी, लड़ाइयाँ घर में बहुत ज्यादा होंगी, घर की तरक्की नहीं हो सकती है, हस्बैंड वाइफ के रिलेशन अच्छे नहीं होंगे। ये कई ऐसे कारण है जिसको हम समझ सकते हैं पितृदोष के लक्षण है ना। क्या करोगे, आपको लेना होगा एक चम्मच के आसपास काला तिल, इससे ज्यादा नहीं लेना। चम्मच के आसपास काला तिल लेंगे और उस काले तिल को तांबे का लोटा लेना जिसमें जल भरना और उसी एक चम्मच काले तिल को तांबे के लोटे में डाल देंगे। इस कलश को उठाएंगे आपके घर के में, जहां पे भी आप पीने के लिए पानी घर में रखते हो, मटका हो, परिंडा हो, आरो हो, कुआं हो, बावड़ी हो, जहां से पीने का पानी लेते हो, उसी जगह पे आपको उस तांबे के लोटे को आपको काले तिल के साथ में एक प्लेट से इस कलश को देना। कब करोगे? शुक्रवार के दिन शाम के टाइम पे प्रदोष काल में आप इस उपाय को कर लेना, या फिर रात में कभी भी आप इस उपाय को कर लेना, रख देना पूरी रात। शुक्रवार की पूरी रात आपको इस तरीके से कलश को रखा रहने दो। अगले दिन जब आप सुबह शनिवार के दिन स्नान वगैरह कर लें तो सुबह दस बजे से पहले फिर आप इस कलश को उठाएंगे, पूरे घर में इस कलश को लेकर घूम लेना और लेके चले जाना किसी भी पीपल पेड़ की जड़ में, और अपने पितृ का ध्यान करते हुए, स्मरण करते हुए पिपलेश्वर महादेव के नाम से शनिवार के दिन पूरा का पूरा जल काले तेल के साथ में पीपल पिंड की जड़ में समर्पित कर देना। जिस भी कारण से आपके घर में पितृ दोष लगा होगा वो दोष आपके घर से दूर जरूर होगा और आपके पितृ इससे बहुत ज्यादा खुश होते हैं। ठीक है, करना सभी को इस उपाय को। इससे छोटा उपाय पितृदोष को दूर करने का नहीं हो सकता बिल्कुल भी। तो कोशिश की है मैंने आप सभी को चार उपाय इस पूरी वीडियो में बताए। जो उपाय आपको सबसे अच्छा, सबसे आसान या फिर सारे उपाय आपको अच्छे लगते हैं तो सारे उपाय आप कर सकते हैं। इस उपाय को करने में अगर आपको कोई भी दिक्कत, समस्या, परेशानी आती है तो उसे आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तु भीयम, हर हर महादेव।